तो गाइस शकूरपुर मेट्रो स्टेशन से पिंक लाइन जाती है, जिसकी हमने तुगलकाबाद मेट्रो स्टेशन तक की टिकट ली थी। पहले लाजपत नगर गए और वहाँ से ट्रेन चेंज करके तुगलकाबाद और वहाँ से रिक्शा करके जो है तो तीस रुपये लगे थे रिक्शा के तो हम पहुँच गए थे सूरजकुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट मेला में, जिसकी तारीख दो से अठारह फरवरी तक मेला लगेगा और ये गुजरात थीम पर बेस्ड है। अब की बार यहाँ की थीम जो है गुजरात के ऊपर ही है। आपको वहाँ डेकोरेशन वगैरह सब चीज़ गुजरात में मिलेगी। और ये देखिए जी कितनी सुंदर सुंदर जो है ये कार्टून्स खड़े हुए हैं। गरबा करते हुए ये भी गुजराती हैं जो गरबा कर रहे हैं और ये बहुत ही सुंदर लग रहे थे। यहाँ पर हमने भी जो है थोड़ा सा गरबा करा था। यहाँ पर काफ़ी सारे सेल्फी पॉइंट्स थे जहाँ पर हम लोगों ने अलग अलग जगह पर पिक्चर क्लिक्स कराई थी। तो आप पहले ये पिक्चर्स देख लीजिए मेरी। एक ये हुक्का पीते हुए मैंने पिक्चर क्लिक कराई थी जो मुझे बहुत पसंद आई। अब ये जूट बैग का स्टॉल आ गया था। यहाँ पे जूट के बैग और पायदान और टोकरियाँ, बास्केट बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें मिल रही थी, जिसे देखते ही ऐसे मन कर रहा था कि जैसे अभी खरीद ले। ये येलो थी, ये लॉयन वाली, ये मुझे बहुत पसंद आई थी। और ये बास्केट तीन जो है येलो और वाइट का जो कॉम्बो है, इसमें तीन बास्केट थी, छोटी, उससे बड़ी और उससे बड़ी। इसका प्राइस जो है नाइन फिफ्टी था, जो कि मुझे ठीक लगा था और मुझे बहुत पसंद आई थी। अब आगे आ गया बच्चों के लिए स्टॉल, जो कि कैंडीज़ थी, जहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की कैंडीज़ थी। अगर आप जाएँ तो यहाँ ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत टेस्टी थी। अब आ गए थे हम चंडीगढ़ के स्टॉल पर, जहाँ पर ये मसलिन के सूट मिल रहे थे, जो कि बहुत ही सुंदर थे। मगर इनका जब हमने प्राइस पूछा तो मुझे थोड़ा प्राइस हाई लगे। भैया ने साढ़े चार हज़ार का सूट बताया था और बार्गेनिंग का बोले कि बार्गेनिंग नहीं करेंगे, हमारे तो फिक्स प्राइस हैं। तो आप आए तो देख लीजिएगा कैसा लगता है आपको। अब मैं आ गई थी आपको राजस्थान के स्टॉल पे लेके, जहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप की चटनियाँ और अचार मिल रहे थे, जो कि दिखने में तो बहुत ही अच्छे थे और स्पाइसी भी थे। लहसुन की चटनी थी जो बहुत स्पाइसी थी और खुले अचार भी मिल रहे थे और पैकेट वाले भी, जिसे आप खरीदना चाहें, जिससे आपका मन करे। और पहले ये लोग टेस्ट करा रहे थे और फिर अगर आपको पसंद आता तो आप खरीद सकते हैं। यहाँ पर भाखड़वड़ी भी मिल रही थी, जो कि गुजरात की फेमस डिश है। मैंने बोला था ना जी, गुजरात का सामान मिलेगा। अब ये अफ़गानिस्तान का स्टॉल है, जहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के ड्राई फ्रूट्स मिल रहे थे, जो कि एक नंबर थे। दिखने में ही लग रहा था कि ये जो है ना, सब जो है फर्स्ट का ड्राई फ्रूट है, बढ़िया वाला। काजू बादाम देखो जी, इतने बढ़िया थे। और यहाँ पर जो है ना, इनके रेट भी मगर अच्छे ही थे। यहाँ पर जो है मेटेलिक ज्वेलरी भी मिल रही थी, ये जो गले के नेकलेस हैं मिल रहे थे और ये हंड्रेड रुपीज़ ईच था। अगर आपको पसंद आए तो आप ये भी ले सकते हैं। यहाँ पर हमारे साथ जो मेरी फ्रेंड्स I थी या आंटी आई थी, चाची जी वगैरह, उन्होंने ट्राई भी करा था।
तो मेरे को तो बहुत पसंद आया था, मैंने उनको बोला कि अच्छा लग रहा है। और इसी स्टॉल पे जो है बच्चों के क्लिप्स और ये जो है और ये डॉल्स वाले जो कीरिंग थे, ये बहुत ही सुंदर लग रहे थे। अगर आपको भी अच्छे लग रहे हो, देखना जी, ये छोटे बच्चे हों जिनके घर में उनके लिए। और ये बच्चों के गर्ल्स के क्लिप्स थे, क्लचर्स थे। यहाँ पे लेडीज़ की और गर्ल्स की तो इतनी आइटम्स थी ना कि आप अपना जो है ना थैला भर के ला सकते हैं वहाँ से। तो रबड़ बैंड्स भी थे मतलब एक जो लड़की या गर्ल शॉपिंग करना चाहे तो अच्छी खासी शॉपिंग कर सकती है। ये हरियाणा के लोग थे जो अपने देश का लोकगीत गा रहे थे। ये एक इंटरनेशनल मेला है तो यहाँ पर अलग इंटरनेशनल के साथ साथ हमारे देश के अलग अलग राज्यों से भी लोग आए हुए थे। ये बिहार का स्टॉल था जहाँ पर सूट और साड़ी दोनों चीज़ मिल रही थी और यहाँ की साड़ियों के प्राइस जो थे ठीक ही थे, कोई 900 का, कोई हज़ार की, कोई 1100 की ऐसे थी। हमने बस देखी थी तो यहाँ से ली तो नहीं थी, मगर अगर आप आए तो आप देख सकते हैं। ये मुझे एक ऑरेंज साड़ी है जो कि बहुत ही पसंद आई थी और इसका प्राइस भी इन्होंने मुझे शायद हज़ार रुपये बताया था। मुझे ये कलर बहुत प्यारा लगा था और हैंड वॉश थी और बारिंग, ये लोग अगर आप यहाँ आए तो ये लोग बार्गेनिंग भी कर लेते हैं, ये कह रहे थे। मैंने इनसे पूछा था तो ये बोल रहे थे कि पचास रुपये कम दे देना, बट मैंने ली नहीं थी साड़ी। ऑरेंज कलर मुझे लगा तो बहुत सुंदर था। अब ये सारा वुडन वर्क का स्टॉल आ गया था जहाँ पे सारे वुडन के आइटम्स थे। ये की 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 चेन कह रही हूँ, सॉरी, की टांगने के जो आते हैं हैंगिंग के ये थे जिसपे वेलकम लिखा हुआ था। और ये मुझे कॉर्नर स्टैंड था जो कि बहुत सुंदर लगा था और इसका प्राइस भी बाईस सौ रुपये था और ये फोल्डिंग था, आप इसको फोल्ड भी कर सकते हैं। उसके बाद अपना किचन टूल्स आ गए थे, ये मधानी आ गई थी, बेलन आ गए थे और ये मामदस्ता आ गया था लकड़ी का। और ये जो बेलन तो हंड्रेड रुपीज़ ईच था। और उसके बाद जो है मधानी वगैरह थी, ये फिफ्टी रुपीज़ प्राइस था। आप चाहे छोटी लो चाहे बड़ी लो, आप पे डिपेंड है। तो ये बहुत सुंदर लग रहे थे लकड़ी के सामान। तो लो जी, अब आपको ले चलते हैं जेंट्स के स्टॉल पर। हाँ जी, यहाँ पर खादी के कुर्ते मिल रहे थे जेंट्स के लिए। यहाँ पर सबके लिए कुछ ना कुछ मिलता है। आप आएंगे तो आप अपनी पूरी फैमिली के लिए एक सामान खरीद सकते हैं, क्योंकि ये इंटरनेशनल ट्रेड मेला है। यहाँ पर जेंट्स के कुर्ते मिल रहे थे, फाइव फिफ्टी रुपीज़ का कुर्ता था। और अगर हाफ बाजू की शर्ट लेना चाहें तो वो थ्री फिफ्टी रुपीज़ की थी और फुल बाजू की खादी की शर्ट लेना चाहें तो वो फाइव फिफ्टी रुपीज़ की थी। और कलर भी बहुत प्यारे प्यारे थे, आप देख सकते हैं। यहाँ पर जो है सब अपने अपने राज्यों की जो है जो मतलब फेमस चीज़ें थी वो कर दिखा रहे थे। अब आगे थे ये सोमनाथ ज्योतिर्लिंग में। जब हम अपने देश में रहकर ही जो है किसी दूसरे राज्य में नहीं जा पाते तो ये इसका एक मॉडल था। तो लोग यहीं पर इस मंदिर में मत्था टेक रहे थे, तो आप भी हाथ जोड़कर माथा टेक सकते हैं। और ये सोमनाथ मंदिर का मॉडल है, तो आप देख सकते हैं कि कितना सुंदर लग रहा है ये दिखने में। यहाँ पर ये जूट के पर्स की कलेक्शन थी जो कि बहुत ही सुंदर लग रही थी और इनके प्राइस भी ठीक थे। आंटी बार्गेनिंग करने के लिए भी तैयार थी, थ्री हंड्रेड का बोल के टू फिफ्टी में ये दे रही थी, जो कि बहुत ही सुंदर लग रहे थे। और इनमें जो है ना काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट कलर्स भी थे और मतलब जो है ना लुक वाइज भी जो है ना पर्स दिखने बहुत ही सुंदर लग रहा था।
अब यहाँ पर ये मिट्टी के जो है ना मूर्तियाँ आ गई थी, जो गणेश जी की मूर्ति थी, जिसमें गणेश जी जो है आराम कर रहे थे, जो कि बहुत ही सुंदर लग रही थी। लेटे हुए गणेश जी की थी और कुछ बैठे हुए गणेश जी भी थे और कोई जो है आशीर्वाद देते हुए बहुत ही सुंदर मूर्तियाँ थी। और इन पे भी लग रहा था जैसे इन मूर्तियों को बनाने में जो है ना काफ़ी मेहनत लगी होगी, क्योंकि जी हाथ का काम है और उसमें तो मेहनत लगती ही है। मगर ये दिखने में इतनी कलरफुल और इतनी सुंदर लग रही थी कि मतलब जैसे अभी मतलब मन को भा रही थी बहुत ज़्यादा। ये देखो जी, एक एंटिक चेस है जो बहुत ही सुंदर लग रही है दिखने में और इसकी कीमत भी बहुत सुंदर है, साढ़े ग्यारह हज़ार की ये चेस थी। और इसके पीछे ही जो आप ये स्टैचू देख रहे हैं ये भी बहुत सुंदर थे और इसकी कीमत साढ़े बाईस हज़ार रुपये थी। यहाँ पर मिट्टी के बर्तन मिल, मिल रहे थे जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होते हैं। ये हांडी थी मिट्टी की और जो है ये बॉटल थी मिट्टी की और कढ़ाइयाँ भी थी और तवा भी था। हांडी की कीमत जो है मेरे ख्याल से शायद तीन सौ रुपये थी, ज़्यादा नहीं लगी। और कढ़ाई भी ये शायद टू फिफ्टी रुपीज़ में ही दे रहे थे, जो कि मत ये है कि इनको बहुत ही केयरफुली यूज़ करना होता है, मगर ये दिखने में बहुत ही सुंदर लग रहे थे और यूनिक लग रहे थे अगर कोई यूज़ करना चाहे तो। मगर इनको यूज़ भी जो है ध्यान से करना पड़ेगा क्योंकि ये एक बार गिरे और हो गया काम इनका। ये एक अंकल थे, इन्होंने साइड में ही एक छोटा सा स्टॉल लगा रखा था जिसपे खाली ये डिफरेंट डिफरेंट कलर के बैग्स बेच रहे थे और बहुत ही रीजनेबल प्राइस में 500 बोल के इन्होंने 300 में बैग का जो है ना प्राइस लगा लिया था। और ये मतलब एक पॉकेट के थे और एक छोटी सी पॉकेट बाहर थी। अगर आप यहाँ जाकर लेना चाहें तो बहुत ही सुंदर बैग थे और काफ़ी सामान आ जाएगा, काफ़ी बड़े बैग थे, हमें तो अच्छे लगे थे। यहाँ पर आपको मैं पीतल की मूर्तियाँ दिखा रही हूँ जो देवी देवताओं की थी, जिन्हें आप अपने घर में जो है जिनकी पूजा करते हैं। ये जो है हाँ सब हाथ से ही बनाई गई थी और ये थोड़ी कॉस्टली भी थी। तो मतलब क्योंकि भी ये इनका, इनकी मेहनत है इसलिए इनके दाम भी कुछ ज़्यादा ही थे। ये किशन राधा जी की देखो जी कितनी सुंदर मूर्ति है और ये गौतम बुद्धा की थी, ये तो बहुत ही सुंदर लग रही थी कि वो पेड़ के नीचे बैठकर जो है ध्यान कर रहे हैं। तो जैसी ही इनकी कारीगरी थी, इनकी मेहनत थी, उस हिसाब से इनके जो है पैसे भी थे। क्योंकि ये सारा काम जो है हाथ का था, तो आपको पता है ये हाथ का काम करने में कितनी मेहनत लगती है, उस हिसाब से इनके जो है कीमत थी। अब मैं आ गई थी इंटरनेशनल स्टॉल्स पर, जहाँ पर जो है बाहर के लोगों ने स्टॉल लगा रखे थे। कोई कोई तंजानिया का था, कोई युगांडा का था। तो वो अपने देश की जो प्रसिद्ध चीज़ें हैं या उनके वहाँ की जो वेराइटी होती है, उनमें आला वगैरह थी, पर्स थे, इयरिंग्स थे, वो उन चीज़ों को जो है ना सेल कर रहे थे यहाँ पर। उनको अब हमारी भाषा तो समझ आने ही रही थी, बट हाँ थोड़ी बहुत वो इंग्लिश बोलते थे तो वो लोग समझ रहे थे इन चीज़ों से, तो उनसे जो है ना ऐसे ही बातचीत हो पा रही थी। तो गाइस अब हम आ गए थे जूतियों के काउंटर पे, जहाँ पर ये कोल्हापुरी चप्पल मिल रही थी जो कि बहुत ही सुंदर लग रही थी। और यहाँ पे छोटी गर्ल्स की जुतियाँ थी, जिन कोई तिल्ले वाली थी, कोई ग्लिटर वाली थी, किसी पे स्टोन लग रहे थे, जो कि बहुत ही सुंदर लग रही थी। और लेडीज़ की यहाँ पे बैली थी, जो भी आ, मतलब ये भी जो है जूती स्टाइल में ही थी, बहुत ही सुंदर थी मतलब देखकर मन कर रहा था ये भी ले ले, वो भी ले ले, वहाँ जाकर तो। तो गाइज़ अब हम आ गए थे कजाकिस्तान के स्टॉल पर, जहाँ पर ये भैया जो है ना कैप सेल कर रहे थे और हमारी चाची उसे पहनकर देख रही थी और क्यूट लग रही थी। फिर मैंने इन भैया से पूछा कि आप इंडियन हो? तो इन्होंने बोला, नहीं, मैं तो कजाकिस्तान से हूँ। मगर मैंने इनको बोला, आप लग तो बिल्कुल इंडियन रहे हो। तो गाइज़ अब हम आ गए थे इंटरनेशनल स्टॉल्स पर मतलब जो पहले भी आपको दिखाए हैं, यहाँ पर जो है ना घर पे डेकोरेशन का मटेरियल मिल रहा था डिफरेंट डिफरेंट स्टैचूज़ मिल रहे थे और ये बफेलो का प्राइस पूछा था, इसका टू थाउज़ेंड रुपीज़ था। और जो स्टैचू पीछे देख रहे हैं आप, बड़े वाले जो है थाउज़ेंड रुपीज़ का पेयर था और छोटे वाले का एट हंड्रेड रुपीज़। यहाँ पर ये बास्केट थी जिसकी जो कवर है ना, हैट वाला था, जो कि बहुत सुंदर लग रहा था। हर सामान जो है ना अपनी ओर अट्रैक्ट कर रहा था कि मतलब दिखने में बहुत ही सुंदर लग रहा था। अब हम आगे थे जॉर्डन के स्टॉल पर, जहाँ पर ये काफ्तान मिल रहे थे, जो कि बहुत ही सुंदर लग रहे हैं आपको भी दिखने में, और ये डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के थे। मुझे ये ब्लू कलर बहुत ही पसंद आया था और जो इनकी प्राइस भी जो है one thousand eight hundred rupees थी। और ये लोग बार्गेनिंग नहीं कर रहे थे, इन्होंने बोला नो बार्गेनिंग। तो अगर आपको पसंद आए तो आप यहाँ जाकर ले सकते हैं और इनमें कलर भी बहुत प्यारे प्यारे थे। अब हम लोग सीरिया कंट्री के स्टॉल पर आ गए थे, जहाँ पे ये लाइट लैम्प मिल रहे थे और जिनमें सब में छोटे छोटे बल्ब लगे हुए थे और ये भी बहुत प्यारे लग रहे थे और इनकी प्राइस रेंज जो है आप देख सकते हैं, इनके ऊपर ही इन्होंने इंडियन करेंसी के हिसाब से लगा रखी थी और ये भी बड़े यूनिक लग रहे थे। अगर आप अपने घर में लगाएँगे तो आपके घर में जो है चार चाँद लग जाएँगे। अब हम अपने नज़दीकी देश नेपाल में पहुँच गए थे, जहाँ पर जो है ना ये सुंदर सुंदर स्टॉल्स मिल रहे थे। मगर जब अगर इनकी प्राइस पूछेंगे तो आप भी सुनकर हैरान हो जाएँगे। दिखने में इतने सिंपल थे बट ये गर्म बहुत थे और इनकी प्राइस रेंज थी साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये। हाँ जी, सही सुन रहे हैं आप, eleven thousand five hundred rupees के स्टॉल थे जो टंगे हुए हैं और नीचे डिफरेंट डिफरेंट कलर्स भी हैं, रेड, ग्रे, ब्राउन, अपनी इच्छा अनुसार आप ले सकते हैं। अब आपको ले आए हैं फूड काउंटर पर, जहां पर गुहाना की फेमस जलेबी मिल रही थी, हंड्रेड रुपीज़ ईच पीस। हाँ जी, एक पीस सौ रुपये का था और जो कि वाकई ये खाने में बहुत टेस्टी थी, हम लोगों ने खाई थी। साथ में लिट्टी चोखा बिहार की फेमस डिश मिल रही थी, लिट्टी विद चोखा, जो इसके शौकीन हो वो वहाँ जाकर खा सकते हैं। और साथ में ही था कुल्हड़ वाला पिज़्ज़ा और चाउमीन। यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट स्टॉल से खाने पीने के। तो हाँ जी, अब आपको ले आई हूँ मैं हैदराबाद के काउंटर पे, जहाँ पे ये रियल पर्ल्स के इयरिंग्स मिल रहे थे, जिनके प्राइस मतलब 500 से अबव ही थी इन छोटे छोटे इयरिंग्स की। ये छोटे गोल वाले देख रहे हैं तो इनका 650 प्राइस था। और यहाँ पर हमने जो है ना माला वगैरह देखी थी, इन्होंने हमें ये पर्ल्स को ना जो है ना बर्न करके मतलब जलाकर भी दिखाया था, तो ये वाकई ही रियल पर्ल्स थे। और यहाँ पर हमने जो माला वगैरह देखी थी, मगर वह वो बहुत कॉस्टली थी। जैसे एक माला हमने पूछी थी तो इन्होंने साढ़े तीन हज़ार की बताई थी, और एक माला इनसे हमने पूछी थी तो इन्होंने साढ़े ग्यारह हज़ार की बताई थी। बोले कि मैडम रियल पर्ल्स हैं। हाँ जी, आप ये दवा माला देख रहे हैं ना, इसी का प्राइस इन्होंने साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये हमें बताया था। ज़रूरी नहीं है कि आप लोग यहाँ कुछ खरीदने ही आए, आप यहाँ आकर ऐसे मस्ती भी कर सकते हैं और लोगों को देखते हुए खुश भी हो सकते हैं।
हेलो गाइस तो यहाँ पे हो गया है व्लॉग खत्म और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी हो कमेंट में बताना। सूरजकुंड मेले में जो लोग घूमने नहीं गए अब तक तो जल्दी जाइए, वहाँ जाकर एक्सप्लोर कीजिए। वहाँ इतनी इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं अपने देश की भी और विदेश के, इतने स्टॉल्स लगे हुए हैं कि आप जाकर जो है वहाँ देख सकते हैं। और इतनी बढ़िया बढ़िया चीज़ें हैं सुंदर सुंदर साड़ियाँ हैं, आप वहाँ जाके शॉपिंग भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि लेडीज़ की ही, बच्चों की, बड़ों की, जेंट्स की, अगर पूरी फैमिली जा रही है तो वहाँ जाकर अपने परिवार के लिए शॉपिंग कर सकती है। मगर शॉपिंग के लिए अपनी जेब भर कर जाना आप। और अभी हम लोग जो है मेला पूरा कवर नहीं कर पाए थे, पूरा मेला तो है बहुत ही बड़ा है तो हम आधा आधा भी नहीं घूमा हुआ हमने। हम जो है सुबह मॉर्निंग में ग्यारह बजे पहुँचे थे और शाम को पाँच बजे तक हमने घूमा है तो हमारा मेला तो पूरा कवर हो ही नहीं पाया जो ये था सूरजकुंड मेला। तो अब जो लोग नहीं गए वो जल्दी जाइए, अठारह फरवरी तक ये मेला है और जाकर आप लोग भी एक्सप्लोर कीजिए। और मेरी वीडियो अब एक और आएगी सूरजकुंड मेले की तो वीडियो पर अपना प्यार दिखाइए। जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो लाइक करके जाना और अच्छी लगी हो तो कमेंट भी करना। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में तो बाय बाय।